सभी प्रश्न उत्तर वन लाइनर है। चलते हैं बिना समय गंवाए शुरू करते हैं एक नंबर से। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? जी हाँ, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। आगे, उगते हुए सूरज की भूमि किसे कहा जाता है? तो उगते हुए सूरज की भूमि जापान को कहा जाता है। आगे, आलस का प्रदेश किस प्राकृतिक प्रदेश को कहा जाता है? तो विषुवतीय प्रदेश को कहा जाता है। भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? तो रिएक्टर स्केल से मापी जाती है। आगे, हवा की गति मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो एनीमोमीटर का उपयोग किया जाता है। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में दिल्ली की केंद्रीय विधानसभा में किन दो स्वतंत्रता सेनानियों ने स्मोक बम फेंके थे? तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने फेंकी थी। आगे, प्लूटो ग्रह की खोज किसने की थी? तो क्लाइड टॉमस बाग ने की थे। क्लाइड टॉम बाग ने किए थे। आगे, किस देश को वनों का देश कहा जाता है? तो कांगो को कहा जाता है। विश्व की सर्वाधिक विश्वघाती नदी किसको कहा जाता है? तो हवांग हो को विश्वघाती नदी कहा जाता है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपिज हड्डी है, जो कान के पास पाई जाती है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत है, लीवर। आगे, चूने के जल में किस गैस को प्रवाहित करने से उसका रंग दुधिया हो जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस। आगे, मानव शरीर का सामान्यतः ताप कितना होता है? सेंटीग्रेड में सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट में अंठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट। आगे, खिलाफत आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो तुर्क, तुर्की से हुई थी। खिलाफत आंदोलन तुर्की से हुई थी। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापा जाता है। भारतीय संसद के तीन अंग हैं, कौन कौन से हैं? तो राष्ट्रपति हैं, लोकसभा और राज्यसभा, ये तीन अंग हैं।
संसद के निचले सदन को क्या कहते हैं? तो निचले सदन संसद को कहते हैं। किसको कहते हैं? संसद को कहते हैं। लोकसभा के लिए एंग्लो इंडिया समुदाय के कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो दो एंग्लो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। भारत के राष्ट्रपति का पद किस अनुच्छेद में है? तो बावन अनुच्छेद में वर्णित है राष्ट्रपति पद। आगे, लोकसभा के कौन सा सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेता? तो दो एंग्लो इंडियन भाग नहीं लेता। आगे, अठारह सत्तावन का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ था? तो मेरठ से हुआ था दस मई को। भारत में पहला पंचायत राज का स्थापना कहाँ हुआ था? तो राजस्थान नागौर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था। आगे, स्थानीय स्वशासन का जनक कौन था? तो लॉर्ड रिपन था अठारह सौ बिरासी में। तो स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन था। आगे, गोलघर का निर्माण कब हुआ था? तो सत्रह सौ छियासी ईस्वी में हुआ था पटना। पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? तो लोहा और निकेल का बना होता है। कितने वर्ष के बाद राष्ट्रीय जनगणना होता है? तो दस वर्ष के बाद होता है नियमित जनगणना। कपास की खेती सर्वप्रथम किस सभ्यता में हुई है? कपास की खेती सर्वप्रथम किस सभ्यता में हुई? तो हड़प्पा सभ्यता में हुई। हड़प्पाई सभ्यता में किस स्थान से जलाशय का प्रमाण मिलता है? तो धौलागिरी से मिलता है। सेल का नामकरण सर्वप्रथम किसने किया था? तो रॉबर्ट हुक ने किया था। संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? संविधान की प्रस्तावना को कहा जाता है। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भाग के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दो दशमलव चार प्रतिशत है। यहाँ तक बनने के लिए thank you, शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।